चाँद की दुनिया।
मयंक और मानसी दो बच्चे अपने बिस्तर पर बैठे चाँद को देख रहे थे। उनके पिताजी पास में बैठे किताब पढ़ रहे थे। मयंक के पूछने पर उन्होंने बताया कि पृथ्वी से चाँद की दूरी लगभग तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर है। कोई दिन रात लगातार चलता रहे तो उसे चाँद में पहुँचने में लगभग ढाई सौ वर्ष लगेंगे। उन्होंने बताया कि चाँद पर पंद्रह दिन अंधेरा और पंद्रह दिन उजाला रहता है और वह अपनी नहीं, सूर्य की रोशनी से चमकता है। चाँद की अपनी कोई रोशनी नहीं होती। चाँद हमारी पृथ्वी से छोटा है। वहाँ पेड़ पौधे, पशु पक्षी नहीं हैं, क्योंकि वहाँ हवा नहीं है। इसीलिए वहाँ हम कोई आवाज़ नहीं सुन पाते। ऐसा लगता है कि हम बहरे हो गए हैं। चाँद पर बहुत सी दरारें और गड्ढे हैं, क्योंकि चाँद की ज़मीन ज्वालामुखियों से बनी है। अगले दिन पिताजी ने मयंक और मानसी को एक पुस्तक लाकर दी, चाँद की दुनिया। दोनों बच्चों को उस किताब से चाँद के बारे में अनेक जानकारियाँ मिली, जैसे कि वहाँ गुरुत्वाकर्षण की शक्ति बहुत कम है। वहाँ साधारण विमान से नहीं, बल्कि अंतरिक्ष यान से जाया जा सकता है और विशेष वस्त्रों की ज़रूरत होती है और हवा साथ में ले जानी पड़ती है। चाँद की ज़मीन पर पहला कदम नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने 21 जुलाई सन उन्नीस सौ उनहत्तर को रखा था। इसी दिन पहली बार अपोलो 11 चाँद की सतह पर पहुँचा था। उनके साथ दो और भी साथी थे। वे चाँद की ज़मीन से कंकड़ और चट्टान के टुकड़े लाए थे और वहाँ से उन्होंने पृथ्वी की तस्वीरें भी खींची थी।